Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. अगर आप Chandigarh prt exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और आज का जो सेशन है इसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आज के सेशन में हम Mathematics से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को देखने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट है, कोई इश्यू है, कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज या फिर डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारी application foundation classes by Amit को अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का जो लिंक है वो भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। देखिए, कल मैंने एक पोल डाला था क्योंकि मेरे पास जो काफ़ी स्टूडेंट है ना, उनके मैसेज आ रहे थे कि सर हमें है ना सिर्फ और सिर्फ नोट्स चाहिए, हमें वीडियोस नहीं चाहिए। तो हमें सिर्फ और सिर्फ Chandigarh prt के लिए जो नोट्स है ना, जो आपने पढ़ाए हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ वो नोट्स चाहिए। तो मैंने एक पोल डाला था और उस बेस पे मैंने आप सभी के लिए जिनको सिर्फ और सिर्फ नोट्स चाहिए ना, एक कोर्स लॉन्च कर दिया है, ठीक है, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट के जो पीडीएफ नोट्स है ना वो मिल जाएंगे और इन पीडीएफ नोट का आप प्रिंट भी निकलवा पाएंगे, ठीक है ना, ताकि आप कम समय में प्रिंट निकलवा के कम समय में आप अच्छे से चीज़ों को रिवाइज कर सकें, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपके लोगों के कहने पे ये मैंने कर दी है और इसमें आपको एक बेनिफिट और है, ठीक है। अगर आप इस कोर्स को परचेज करते हैं ना तो जो टेस्ट सीरीज आपकी सोशल साइंस की, जिसे मैं पेड करने वाला था, आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसमें आप चैप्टर वाइज जो आपके सोशल साइंस के हमने 28 चैप्टर करवाए हैं कोर्स के अंदर, तो वो चैप्टर्स है ना, उनके चैप्टर वाइज जो एमसीक्यू हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे, ठीक है ना, ताकि आप पहले चैप्टर को रिवाइज करें, पीडीएफ को अच्छे से याद करें, then उसके बाद इन एमसीक्यू को करें, ताकि आपको ये भी पता चल जाए कि आपकी कितनी तैयारी है। और देखिए, ये जो एमसीक्यू या जो चैप्टर है ना, ये आपकी कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड है, कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड है, जैसा कि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जैसा आपने बोला था, मैंने आप लोगों के लिए कोर्स को लॉन्च कर दिया है। तो जिन्हें सिर्फ और सिर्फ नोट्स चाहिए, वीडियो नहीं चाहिए, वो इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। आपको एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप जो Chandigarh prt वाला जो फोल्डर है उसमें जाएंगे तो आपको ये कोर्स वहां पे नजर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। देखिए, आज का जो लेक्चर है इसमें हम पढ़ेंगे प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में, इनके कुछ बेसिक कंसेप्ट है उनको समझेंगे, देन उसके बाद इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम देखने वाले हैं। देखिए, प्रॉफिट एंड लॉस एकदम इजी चैप्टर है।
हम काफ़ी लोगों को आता भी होगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिनसे आप कैलकुलेशन को कम से कम करें और आंसर जल्दी से जल्दी निकाल पाएँ। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको क्या क्या चीज़ें याद रखनी है यहाँ पे, वो देखिए आप। भाई आप एक बात बताइए, आपको प्रॉफिट कब होता है? आप ऐसा मानिए, आप ऐसे स्टार्ट कीजिए, एसपी। एसपी का मतलब होता है सेलिंग प्राइस। अगर हम हिंदी में बात करें तो हम बोलते हैं विक्रय मूल्य। क्या बोलते हैं? विक्रय मूल्य बोलते हैं। अगर मैं सीपी की बात करूं यानी कि कॉस्ट प्राइस, और कॉस्ट प्राइस का मतलब होता है क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब होता है जितने रुपए में आपने किसी चीज को खरीदा है, क्रय किया है, खरीदा है। ठीक है, और विक्रय का मतलब होता है बेचना। ये चीजें आपको पता होंगी। अब मैं आपको ये बोलूं कि आपको किसी चीज के ऊपर लाभ हुआ है, तो आप मुझे ये बताइए कि लाभ आपको कब होगा? जब आपका एसपी ज्यादा होगा तब आपको लाभ होगा, या आपका सीपी ज्यादा होगा तब आपको लाभ होगा? एसपी का मतलब होता है सेलिंग प्राइस और सीपी का मतलब है कॉस्ट प्राइस, जितने में खरीदा, सेलिंग मतलब जितने में बेचा। देखिए सीधा और सिंपल सा है, लाभ आपको कब होगा? जब आपका जो एसपी है ना वो ग्रेटर देन सीपी होगा, यानी कि आपने चीज को कम में खरीदा और आपने चीज को ज्यादा में बेचा, तब क्या होगा? आपको लाभ होगा। इसी तरह अगर मैं हानि की बात करूं तो आपको हानि कब होगी? जब आपका जो सीपी है, सीपी ग्रेटर देन क्या हो? एसपी हो, यानी कि आपने उस चीज को ज्यादा में खरीदा था और आपने उसमें लॉस लिया और आपने कम में उसको बेचा, तब क्या होगा? आपको हानि होगी। अब यहां पे आपको मेन चीज क्या याद रखनी है, अगर मैं आपसे लाभ प्रतिशत पूछता हूं, प्रॉफिट परसेंट, तो उसका फॉर्मूला होता है प्रॉफिट यानी कि लाभ डिवाइडेड बाई हंड्रेड क्रय मूल्य, डिवाइडेड बाई क्रय मूल्य और मल्टीप्लाई में हंड्रेड। ठीक है, ये क्या होता है? आपके लाभ परसेंट का फॉर्मूला होता है, यानी कि प्रॉफिट परसेंट का। और इसी तरह से मैं आपको हानि प्रतिशत पूछता हूं तो क्या लिखोगे आप? हानि लिखोगे यानी कि लॉस लिखोगे, अपॉन में आपका जो क्रय मूल्य है यानी कि सीपी, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, क्या मिल जाएगी आपको? हानि मिल जाएगी, हानि परसेंट मिल जाएगी। ठीक है, तो यहां पे याद रखने वाली जो चीज है ना, जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि अगर आपसे हानि परसेंट यानी कि लॉस परसेंट और आपसे लाभ प्रतिशत यानी कि प्रॉफिट परसेंट के बारे में पूछा जाता है तो वो आपके क्रय मूल्य पे होते हैं, क्रय मूल्य पर होते हैं जब तक कि स्पेशल उनके बारे में बोला न जाए। ठीक है, यानी क्वेश्चन के अंदर आपसे अगर ये लिखा मिले ना कि किसी वस्तु पर हमें इतने परसेंट हानि हुई, इतने परसेंट लाभ हुआ, तो आप ये समझ जाना कि जो आपका लाभ परसेंट या हानि परसेंट है वो आपका क्रय मूल्य पे होता है। किस पे होता है? क्रय मूल्य के ऊपर होता है। ठीक है, अब एक चीज आपको और समझनी है, जैसे मान लो मैंने ये बोला कि मुझे 20% का लाभ हुआ, किसी वस्तु को खरीदने पर मुझे 20% का लाभ हुआ। अब 20% को मैं सोल्व करता हूं, मान लो बीस अपॉन हंड्रेड, बीस एकम बीस, बीस पंजे सौ, क्या लिखूंगा मैं, वन अपॉन फाइव लिख दिया मैंने। तो यहां पे जो नीचे जो वैल्यू होती है ना, ये आप हमेशा मानना कि क्या होती है, आपके क्रय मूल्य होती है, यानी कि सीपी होती है। जब तक कि वो स्पेशली इसके बारे में ना बताए ना कि ये विक्रय मूल्य है या आपका एमपी है, यानी कि मार्क प्राइस है, अंकित मूल्य है, जब तक वो ना बोले ना, तो स्टैंडर्ड रूप में ये क्या होती है, आपकी सीपी होती है। अब मैंने बोला 20% का लाभ, तो 20% का लाभ का मतलब ये हो गया एक बटे पांच सोल्व कर लिया, तो यानी कि 5 आपका सीपी है और उस पर एक रुपए का आपको लाभ हुआ है, तो एसपी कितना हो गया, एसपी हो गया आपका 6, यानी कि सीपी आपका 5 हो जाएगा और एसपी क्या हो जाएगा आपका 6 हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ 20% लाभ का मतलब ये हुआ, ठीक है। तो ये नीचे वाली जो वैल्यू है ना, ये आपकी हमेशा सीपी होगी जब तक कि वो अलग से इसके बारे में कुछ नहीं बोलता है। तो स्टैंडर्ड रूप में ये आपकी सीपी होगी, याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। कोई अलग चीज बताने की आएगी तो मैं आपको क्वेश्चंस के अंदर ही बता दूंगा, एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब आप फर्स्ट क्वेश्चन को देखिए। एक कुर्सी को ग्यारह सौ चौवालीस रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति को 30% का लाभ होता है, तो कुर्सी का क्रय मूल्य कितना होगा, यह आपसे पूछा गया है। तो एक तो क्या लगाएं आप, इनमें फॉर्मूलाज लगाएं, जो आपके फॉर्मूला होते हैं ना एसपीसीपी के जो बेसिक बुक्स में मिलते हैं वो लगाएं। मैं यहां पे आपको इससे भी इजी तरीका बताऊंगा, ठीक है। अब उसने क्या बोला कि ग्यारह सौ चौवालीस रुपए में बेचने पर, यानी कि एसपी कितना हो गया, ग्यारह सौ चौवालीस हो गया। एक व्यक्ति को 30% का लाभ होता है। अब 30% का लाभ, अब लाभ उसको कब होगा, 30% लाभ बोल रहा है, यानी कि कोई वस्तु का मूल्य क्या है आपका 100 रुपए है और उसको 30% का लाभ हो रहा है। 30% का मतलब 100 का 30% ऐसे निकालोगे ना आप, तो कितना हो गया 130 का क्या हो गया उसको लाभ हो गया, यानी कि उसको 130 में उसने उसको बेचा है। एसपी कितना है आपका 130 है, ठीक है। क्यों, देखिए मैं आपको एक चीज और बता देता हूं। चलो आपका लाभ पूछा था, तो लाभ आपको कब होगा, बस जितने में आपने उस वस्तु को खरीदा था, ठीक है, उससे ज्यादा क्या मिलेगा, आपने उससे ज्यादा में उस वस्तु को बेचा है तभी तो लाभ होगा ना। तो इसलिए आपका यहां पे ये क्या आएगा, ये एसपी होता है। भाई इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हैं कि ग्यारह सौ चौवालीस रुपए में बेचने पर एक व्यक्ति को 30% का लाभ होता है। कितने प्रतिशत का, 30% का लाभ होता है। तो यानी कि 100 में उसने खरीदी थी और 30% का उसको लाभ हुआ, तो जितने में खरीदी थी वहीं से तो लाभ को काउंट करते हैं ना। तो 30% का मतलब 100 का 30%, यानी कि उसने उसको कितने में 130 रुपए में बेचा और तब उसको क्या हुआ, 30% का लाभ हुआ। अगर आप इस डेफिनेशन को पढ़ते हैं तो इसका मतलब यही हुआ ना कि 100 आपका सीपी, 130 आपका एसपी और 30 रुपए का क्या लाभ, तभी तो 30% का लाभ हुआ उसको। तो यहां पे जो 130 है ना उसकी वैल्यू दे रखी है 1144।
यानी कि 130 की वैल्यू है 1144, निकालने कितने की है, एक अपॉन में 1144 अपॉन एक्स में 30, और निकालनी है हमें कितने की वैल्यू, 100 की वैल्यू। क्यों? क्योंकि सीपी हम क्या मान के चले हैं, 100 मान के चले हैं, यानी कि क्रय मूल्य हमसे पूछा गया है और क्रय मूल्य हमने क्या मानना है आपका, 100 रुपए मानना है। तो आप 100 की वैल्यू निकाल दीजिए। क्या करना है, सिर्फ 100 से मल्टीप्लाई कर दो, आप कट कर दीजिए, 1 से 1 कैंसिल, 0 से 0, तेरह कम तेरह, तेरह आठ एक सौ चार, ठीक है, फिर तेरह आठ एक सौ चार, जीरो, क्या आ गया आपका, 880 रुपये आ गया। क्या आंसर नंबर बी हो जाएगा। आप समझ गए ना कैसे किया है मैंने, कि मैंने बोला कि बेचने पर व्यक्ति को 30% का लाभ होता है। अगर मैं 100 उस व्यक्ति की वस्तु की वैल्यू मानूं, क्रय मूल्य 100 मानूं, तो 30% का लाभ हो गया कि उसने 130 में बेची, तो यहां पे हो गया ना 30% का, 30 रुपए का। अब आप परसेंट निकालते हैं, मान लो 30 रुपए बोला है मैंने, अब आप इसका परसेंट निकालोगे तो कैसे निकालोगे, 30 लाभ अपॉन में क्रय मूल्य क्या है, 100 है, और मल्टीप्लाई में आप 100 कर दोगे तो 30% का ही तो लाभ आया ना, यहां से यहां तक, ठीक है ना। तो 30% का लाभ होता है 130, याद रखिएगा आप, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राम ने 1600 अंडे 3.75 रुपए प्रति दर्जन के भाव से खरीदे, यानी कि सीपी है, इनमें से 900 अंडे उसने 1 रुपए के 2 दर की दर से बेच दिए, यानी कि बेच दिए, यानी कि एसपी, तथा शेष को 2 रुपए के 5 की दर से बेचे, ये भी एसपी है। तो उसका लाभ प्रतिशत बताइए। भाई उसने सीपी दे दिया और जो अंडे थे ना टोटल उनको डिवाइड कर दिया कि इतने अंडे तो इतने के भाव से बेच दिए, उसके बाद जो बचे हुए अंडे थे जो बिक नहीं रहे थे तो इसलिए मूल्य उसने घटा दिया, और उसके बाद उसने इतने अंडे इतने के भाव से बेच दिए। तो तब पूछा है कि लाभ प्रतिशत बताइए। अब सीधा और सिंपल सा है, यहाँ पे 1600 अंडे हैं तो यहाँ पे 3.75 रुपए प्रति दर्जन दे रखा है, यानी कि जो 12 दर्जन अंडे हैं ना, यानी कि 12 जो अंडे हैं, एक दर्जन में कितने होते हैं आपके, 12 होते हैं ना, तो 12 अंडे कितने रुपए के, 3.75 रुपए के बेचे, ठीक है। एक अंडा कितने का बेचेगा, 3.75 और बटे में 12, ऐसे करोगे। और कितने अंडे हैं, 1600 अंडे हैं आपके, तो 1600 से क्या कर दो आप, मल्टीप्लाई कर दो। ऐसा ही करोगे ना आप कि 12 अंडे कितने रुपए के बेचे, 3.75 रुपए के खरीदे, खरीदने के बारे में बात हो रही है भाई यहाँ पे, याद रखिएगा। 3.75 रुपए के, एक अंडा कितने में खरीदेगा, 3.75 अपॉन में 12, और बात हो रही है कितने की, 1600 की, तो गुना में 1600, ठीक है। इसको हटा दीजिए शून्य को, हंड्रेड कर दोगे आप, 2 से 2 कैंसिल, 4 से काट दीजिए, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, तीन से कर दीजिए, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन पांच पंद्रह, और एक सौ पच्चीस चौक पांच सौ। यानी कि उसने 500 रुपए में कितने अंडे खरीदे थे आपके, 1600 अंडे 500 रुपए में खरीदे थे। ये सिप्पी हो गया, क्रय मूल्य हो गया कितने दर्जन आपके, 3.75 रुपए प्रति दर्जन के भाव से खरीदे, यानी कि सीपी। मैं गलती से एसपी बोल गया था, याद रखिएगा। तो सीपी क्या है आपका, 500 रुपए आ गया। अब उसने क्या बोला कि इनमें से 900 अंडे उसने 1 रुपए के 2 की दर से, मैं इसको रब कर दूं ताकि समझा पाऊं।
मैं इतना मेरे को समझ में आ गया कि भाई जो सीपी है ना, सीपी आपका कितना आ गया, 500 आ गया सीपी, इतना तो मुझे समझ में आ गया। अब इसने ये बोला कि उसने एक रुपए के दो की दर से कितने अंडे, आपके 900 अंडे बेच दिए, ठीक है। यानी कि एक रुपए में कितने अंडे बेच रहा है, दो अंडे बेच रहा है ना। तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं ना कि दो अंडे कितने रुपए के, एक रुपए के बेचे हैं। एक अंडा कितने के बेचेगा, एक बटे दो, और 900 अंडे हैं तो 900 अंडे कितने रुपए के बेचेगा, एक बटे दो गुना में क्या हो जाएंगे, 900 हो जाएगा। यानी कट करोगे तो क्या आएगा आपका 450। तो एक एसपी तो आपका 450 आ गया। इसी तरह आप सेकंड निकाल लीजिए कि शेष अंडे दो रुपए के पांच की दर से, अब शेष कितने बच गए भाई, 900 तो यहां पे ले लिए और नौ और सात सोलह के 700 अंडे आपके और बच गए। तो यहां पे इसने क्या बेचे, पांच की दो रुपए में पांच की दर से, यानी कि पांच अंडे कितने रुपए में, दो रुपए में, एक अंडा दो बटे पांच में, और कितने अंडे हैं, 700 अंडे बच रहे थे आपके। तो गुना में 700 कर दीजिए, पांच एकम पांच, दो पांच चौक बीस, जीरो, तो 280 क्या आ गए आपके, यहां पे आ गए 280 अंडे आ गए ना, 280 रुपए आ गए ना। तो ये क्या आ गया आपका सेकंड एसपी आ गया। दोनों को ऐड कर दीजिए, 450 में 280 को अगर आप जोड़ते हो, जीरो आठ पांच तेरह तीन एक चार दो छह एक सात, सात सौ तीस, तो 730 क्या आ गया आपका एसपी आ गया टोटल, टोटल एसपी। और सीपी कितना था, 500 था, तो उसका लाभ प्रतिशत पूछा था। तो कोई चीज आपने 500 में क्या की है, परचेज की है, और उस चीज को आप बेच रहे हैं कितने में, 730 रुपए में, तो कितना का प्रॉफिट हो रहा है, 230 रुपए का, ठीक है। अब क्या निकालना है आपको, लाभ प्रतिशत। और लाभ प्रतिशत क्या होता है आपका, लाभ बटे में क्रय मूल्य गुना में 100। तो लाभ कितना है, 230 रुपए का, क्रय मूल्य कितना है 500, और मल्टीप्लाई में क्या कर दोगे आप, 100। दो से दो कैंसिल, पांच से कर दीजिए, पांच चौक बीस, बच गया तीन, और पांच छंग तीस, कितना आ गया, 46% आ गया। तो ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक व्यक्ति द्वारा एक कुर्सी 720 रुपए में बेचे जाने पर उसे 25% की हानि होती है, तो 25% लाभ कमाने हेतु कुर्सी का विक्रय मूल्य बताइए। क्या बताना है, एसपी बताना है। अब एक बात बताइए, मैंने आपको जस्ट अभी बताई थी कि मान लो कुर्सी का क्रय मूल्य क्या है, 100 रुपए है, कि कोई वस्तु है ना 100 रुपए में क्या की उसने खरीदी, तो आप बोल रहा है कि सात सौ बीस रुपए में बेचे जाने पर 25% की हानि। अब हानि कब होगी भाई, मान लो 100 हमारा सीपी है तो उसे हानि है, तो हानि का मतलब क्या हो गया कि 100 से कम में उसने बेची होगी तभी हानि होगी ना। तो कितने कम में बता रहा है, 25%। तो 100 का जब 25% निकालेंगे तो 25 ही आएगा, यानी कि उसने क्या किया, 75 रुपए में उसको बेच दिया, ठीक है, 75 रुपए में बेच दिया, तो कितने की हानि बता रहा है, 720 रुपए, यानी कि 25% हानि हो रही है उसको, ठीक है। अब उसे 25% लाभ कमाना है, तो 25% का लाभ का मतलब क्या हो गया कि कितने में बेचेगा, 125 में बेचेगा, इस, इस वैल्यू के अकॉर्डिंग कितने में बेचेगा, 125 रुपए में बेचेगा, तभी तो क्या होगा, उसको लाभ होगा ना। पहले हानि हो रही थी, अब क्या निकालना चाहता है, वो लाभ निकालना चाहता है। तो कहने का मतलब क्या हो गया सात सौ बीस रुपए में बेची जब पच्चीस परसेंट की हानि हुई थी, यानी कि जो पिचहत्तर है ना, पिचहत्तर की वैल्यू गिवन है आपकी सात सौ बीस। समझ गए मैंने कैसे निकाला है? भाई कोई वस्तु है, यहां पे बोला गया था एक व्यक्ति द्वारा एक कुर्सी सात सौ बीस रुपए में बेचे जाने पर उसे पच्चीस परसेंट की हानि होती है। तो मैंने मान लिया कि वस्तु का क्रय मूल्य है ना सौ है, तो पच्चीस परसेंट की हानि हुई यानी कि उसने पिचहत्तर रुपए में बेची, तो अब वो बेचना चाहता है कितने, पच्चीस परसेंट के लाभ पे। तो अगर सौ क्रय मूल्य है तो लाभ भी तो हम आगे निकालेंगे ना, तो एक सौ पच्चीस रुपए में जब वो उसको बेचेगा तब उसको पच्चीस परसेंट का लाभ हो जाएगा। कहने का मतलब ये है। तो यहां पे वैल्यू दी गई है कितने की, जो पिचहत्तर वैल्यू कितने की है, सात सौ बीस की, निकालने कितनी है एक सौ पच्चीस की। तो पिचहत्तर की वैल्यू सात सौ बीस, एक की वैल्यू सात सौ बीस अपॉन में पिचहत्तर, और निकालने कितने की है एक सौ पच्चीस की, तो गुणा में एक सौ पच्चीस कर दीजिए, पच्चीस पिचहत्तर और पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस, तीन से कर दीजिए, तीन दूनी छह, तीन चौक बारह, जीरो, पांच से कर दीजिए, पांच जीरो जीरो, पांच चौक बीस, दो और पांच दूनी दस और दो बारह, क्या आ गया आपका बारह सौ रुपये आ गया कुर्सी का विक्रय मूल्य यानी कि एसपी। आप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक व्यक्ति अपना टाइपराइटर पांच प्रतिशत हानि पर बेचता है, यदि वह इसे अस्सी रुपए अधिक में बेचे तो उसे पांच परसेंट का लाभ होता। तो टाइपराइटर का क्रय मूल्य बताइए। देखिए I think आप कर भी पाएंगे इसको आराम से, फिर भी मैं करा देता हूं कि पांच परसेंट की हानि पर, तो मैंने मान लिया कि सौ उसका क्रय मूल्य है, सीपी है भाई, और पांच परसेंट की हानि पे बेच रहा है, तो हानि का मतलब सौ से पीछे की साइड जाएंगे। कितने रुपए में बेचा उसने, पिचानवे रुपए में बेचा। अब देखिए पांच परसेंट, ये पांच कम रुपए नहीं बोल रहा, आप यहां पे ये कंफ्यूज मत होना कि ये तो पांच परसेंट है और यहां पे मैं डायरेक्ट पांच घटा के लिख रहा हूं। भाई सौ अगर मैं क्रय मूल्य मान रहा हूं और मैं पांच परसेंट हानि बोल रहा हूं, तो सौ का जब आप पांच परसेंट निकालते हो तो पांच ही तो निकल के आता है ना, तो इसलिए मैं डायरेक्ट सौ में से पांच घटा के पिचानवे लिख रहा हूं। कभी आप ये सोचे कि यहां पे तो पांच परसेंट में दे रखा है और सर डायरेक्ट पांच रुपए घटा रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, आप समझना उस चीज को। जब सौ पे निकालते हैं ना तो वही तो निकलती है ना वैल्यू, इसलिए। अब उसने बोला कि यदि वह उसे अस्सी रुपए अधिक में बेचता तो उसे पांच प्रतिशत का लाभ होता। लाभ का मतलब आगे की तरफ जाएंगे आप, यानी कि एक सौ पांच रुपए में अगर वो उसको बेचता तो क्या होता, उसे पांच परसेंट का लाभ होता। तो यहां पे क्या बोला है उसने कि सौ रुपए की कोई वैल्यू थी, पांच परसेंट हानि पे बेच दिया, यानी कि पिचानवे में बेच दिया। अब उसको ये बोल रहा है कि अगर वो अस्सी रुपए अधिक में बेचता, अस्सी रुपए अधिक में बेचता तो एक सौ पांच रुपए का क्या होता, क्या होता, उसे पांच परसेंट का लाभ होता। यही बोल रहा है ना, यानी कि ये जो वैल्यू है ना, बीच का जो गैप है पिचानवे से एक सौ पांच, यानी कि दस, दस की वैल्यू दे रखी है कितनी आपको अस्सी, अस्सी रुपए अधिक में। कहां से, यहां से काउंट करेंगे आप, क्योंकि यहीं पे तो उसने बोला है ना कि पांच परसेंट की हानि हो जाती है और यदि वह उसे अस्सी रुपए अधिक में बेचता तो पांच परसेंट का लाभ होता है। यानी कि यहां से और यहां तक कि जो गैप है ना, इसकी वैल्यू अस्सी दे रखी है, और एक्चुअल में इसके अकॉर्डिंग देखते हैं दस है, लेकिन एक्चुअल वैल्यू कितनी है आपकी अस्सी है, तो कितने गुना पे हो गया आपके आठ गुना पे। और निकालनी हमें किसकी वैल्यू है, सीपी की, क्योंकि क्रय मूल्य पूछा है ना, तो सीपी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सौ गुना आठ कर दीजिए आप, कितनी आ गई आपकी आठ सौ रुपए आ गई।
यहां से वो कुछ भी पूछे आप गुना आठ कर दीजिए। अगर वो यहां पे विक्रय मूल्य पूछता तो विक्रय मूल्य बताइए, या तो वो पूछेगा पहले वाला कि पहले वाला विक्रय मूल्य बताइए तो पचानवे को आठ से मल्टीप्लाई कर दो, जो हानि वाला विक्रय मूल्य पूछता है। और अगर वो लाभ वाला विक्रय मूल्य पूछता है तो एक सौ पांच को आठ से गुना कर दो। तो ये जो गुना वाला मैटर है ना, हर हर जो वैल्यू है ना वो उतने ही गुना पे बैठी हुई मिलती है, याद रखिएगा इस बात को आप, ठीक है। तो यहाँ पे जो गैप था अस्सी का था तो आठ गुना पे हो गया, तो पहले वाले पूछेगा तो यहाँ पे आठ लगा देंगे। अगर आगे वाली पूछेगा लाभ वाली जो विक्रय मूल्य है एसपी है तो यहाँ पे आठ से गुना कर दोगे। लेकिन इसने पूछा था क्रय मूल्य बताइए, यानी कि सौ की वैल्यू पूछी थी, इसलिए हमने सौ को आठ से मल्टीप्लाई करके आठ सौ रुपए डायरेक्ट यहीं पे लिख दिए। तो आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। एक व्यापारी के पास सौ किलोग्राम चीनी थी, उसने इसमें से कुछ चीनी आठ परसेंट के लाभ पर तथा शेष अठारह परसेंट के लाभ पर बेची। इससे उसे कुल क्रय मूल्य पर चौदह परसेंट लाभ हुआ। तो अठारह परसेंट पर उसने कितनी चीनी बेची थी? तो देखिए ये जो आपका मिक्सर एलिगेशन वाला चैप्टर है ना, एक्चुअल में तो ये वहां का क्वेश्चन है, इन्होंने प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर डाल दिया, तो चलो गलती से यहाँ पे आ गया तो चलो मैं यहीं पे बता देता हूँ इसको। इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना उनको हम जो मिक्सर एलिगेशन वाला तरीका है ना उससे करेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर प्रॉफिट लॉस के अकॉर्डिंग जाएंगे तो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो इसको मैं कैसे करूंगा देखिए आप। उसने बोला कि इसमें से कुछ चीनी आठ परसेंट के लाभ पे, मैंने लिख दिया कि उसने सारी की सारी जो हजार किलोग्राम चीनी है ना, मान लो उसने आठ परसेंट के लाभ पे बेच दी, तो मैंने आठ परसेंट लिख दिया, वैल्यू आठ लिख दी, मैंने वैल्यू लिख लीजिए इसको आप, वैल्यू आठ लिख दी, ठीक है। और इसने बोला तथा शेष उसने अठारह परसेंट के लाभ पे, यहां पे आप अठारह लिख लीजिए कि शेष अठारह परसेंट के लाभ बेच दी। और उसने बोला कुल क्रय मूल्य पर उसे चौदह परसेंट लाभ हुआ, और जो चौदह वैल्यू है ना इसको आप बीच में लिख दीजिए कि कितना हुआ, उसे चौदह परसेंट का लाभ हुआ। तो अब इसने आपसे यह पूछ लिया कि अठारह परसेंट लाभ पर उसने कितनी चीनी बेची थी, तो आप क्या करोगे पता है, इसमें से ये माइनस और इसमें से ये माइनस, ऐसे आप करके लिख दो। तो आठ में से चौदह, मतलब चौदह में से आठ के कितने बचे आपके, छह बच गए, और अठारह में से चौदह के कितने बचेंगे आपके, चार बचेंगे। तो चार प्लस में छह इक्वल टू दस। तो यहां पे जो दस वैल्यू आई है ना, ये आपकी टोटल चीनी की वैल्यू आई ना, दस की वैल्यू है आपकी एक हजार, ठीक है। एक हजार कितने गुना पे है आपके, सौ गुना पे है। तो यहां से आपको यही निकालना था कि अठारह परसेंट लाभ पर उसने कितनी बेची। तो अठारह वाला कौन सा है, ये था आपका अठारह परसेंट वाला या आठ परसेंट वाला, तो इसके नीचे क्या है आपका छह है ना, तो छह का भी आप क्या कर दोगे, डायरेक्ट सौ गुना कर दोगे, कितनी आ गई आपके छह सौ किलोग्राम वैल्यू आ गई। तो कितनी चीनी बेचनी थी उसको, छह सौ किलोग्राम बेचनी थी। सिर्फ इतना सा क्वेश्चन था। और अगर आप वैसे इसको करना चाहेंगे तो कितना लंबा, और स्टेटमेंट भी कितनी लंबी लग रही है, कंफ्यूजन वाले की पता नहीं कैसे करेंगे कैसे नहीं करेंगे। तो मिक्सर एलिगेशन में ये तरीके होते हैं आपके कि जो टोटल पूछा है टोटल आप बीच में कर दीजिए। और यहाँ पे एक कंडीशन और आप याद रखना, जो ये बीच वाली जो वैल्यू होती है ना, बीच वाली वैल्यू आपकी चौदह है, तो एक वैल्यू तो इससे छोटी मिलेगी, जैसे आठ है चौदह से छोटी है, और एक वैल्यू बीच वाली वैल्यू से हमेशा आपको ज्यादा मिलेगी मिक्स एलिगेशन के अंदर। तो यानी कि यहां पे क्या है आपका अठारह है, तो चौदह में से आठ गई छह और अठारह में से चौदह गए क्या बचेगा आपका चार बच जाएगा। आपको समझ में आ गया ना? तो इस तरीके से हम इसको कर लेंगे। आंसर क्या आ गया आपका छह सौ के जी आ गया। ठीक है, याद रखिएगा आप। आगे बढ़ते हैं। और अच्छा यहां पे ये और देखिए, अगर वो आठ परसेंट वाले पूछ लेता तो कैसे निकालते, इसका आप सौ से मल्टीप्लाई कर देने चार सौ ग्राम आ जाती। ठीक है ना, तो यानी कि जो वैल्यू है ना जितने गुना पे है हर वैल्यू पे आप उतना गुना बढ़ा सकते हो, याद रखिएगा आप। ठीक है, आगे चलते हैं। एक व्यक्ति ने दो पाइप बारह रुपए प्रति पाइप की दर से बेचे, यानी कि एसपी दे रखा है भाई। ठीक है, एक पर उसे बीस परसेंट का लाभ हुआ। अब बीस परसेंट का लाभ का मतलब क्या हो गया, एक बटे पांच, यानी कि पांच में उसने खरीदी और बीस परसेंट का लाभ, यानी कि पांच में खरीदी थी, एक का उसे लाभ हुआ, तो एक का लाभ मतलब छह पे उसने बेच दी। तो सीपी क्या है आपका पांच है और एसपी क्या है आपका छह है। निकल गया ऐसे। ये तो है आपके पहले वाले पाइप की, फर्स्ट पाइप की लगा लीजिए आप। और तथा दूसरे पर उसे बीस परसेंट की हानि हुई। अब बीस परसेंट हानि का मतलब बीस परसेंट को वन बाई फाइव, यानी कि पांच में उसने खरीदी थी सेकंड वाली पाइप, और हानि हुई है कितने की, एक रुपए की हानि। तो कितना हो गया, पांच में से एक गया, चार क्या आ गया उसका एसपी आ गया। ये वैल्यू पता है ना मैं कैसे लिख रहा हूं, एक कैसे कर रहा हूं मैं, एक माइनस कैसे कर रहा हूं मैं। जब बीस परसेंट का लाभ का मतलब क्या होता है कि उस वैल्यू को बेचने पर बीस परसेंट का लाभ हुआ है। जब लाभ को आप सोल्व करते हैं तो क्या लिखेंगे, वन अपॉइंट फाइव। मैंने आपको हमेशा बताया ये क्या होता है, हमेशा आपका सीपी होता है, जब तक आपको कुछ और ना बोला जाए। तो पांच अगर मेरा सीपी है, एक रुपए का क्या हुआ है उसके ऊपर लाभ हुआ है, तो जब पांच मेरा सीपी है, एक रुपए का लाभ हो गया, तो सीपी में जब आप लाभ को ऐड करते हैं तभी तो आपका जो विक्रय मूल्य है वो आता है, एसपी आता है, तभी आता है ना एसपी आपका। जब आप सीपी में से, अगर सीपी में जब लाभ को ऐड कर दोगे तभी तो एसपी आएगा ना। तो इसलिए मैंने क्या किया, पांच में एक को ऐड कर दिया, छह क्या आ गया मेरा एसपी आ गया। तो यहां से आपको पता चल गया। इसी तरीके से ये पांच सीपी है, लॉस हुआ तो मैंने चार लिख दिया। तो ये दोनों क्या है आपके सीपी है, और हमेशा इनको मल्टीप्लाई करना, ये भी याद रखिएगा, इन्हें ऐड नहीं करना है, मल्टीप्लाई करना है, याद रखना आप। तो पांच पांच पच्चीस, यानी पच्चीस क्या है आपका सीपी है, और छह चौक चौबीस, चौबीस क्या है आपका एसपी है। इतना समझ में आ गया कि जब दोनों पाइप को हमने बेचा तो पच्चीस क्या है आपका सीपी है, कि पच्चीस रुपए में आपने खरीदी और चौबीस रुपए में क्या कर दी आपने बेच दी। तो हमें यहां पे यह पूछा था कि उसे क्या होगा, लाभ होगा, हानि होगी, ये सब चीजें हमसे पूछी थी। तो देखिए आप पच्चीस में आपने क्या किया, खरीदा, और चौबीस में आपने बेच दिया, तो क्या हुआ आपको एक रुपए की हानि हो गई ना, क्या हो गई, एक रुपए की हानि हो गई। देख लीजिए आंसर कहां पे है, आंसर नंबर सी। और यहां पे अगर ये पूछ देता कि हानि प्रतिशत बताओ तो क्या करते आप, भाई हानि कितनी आई एक रुपए की, बटे में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है आपका पच्चीस है, और मल्टीप्लाई में क्या कर देते हैं, हंड्रेड कर देते, पच्चीस कम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, चार परसेंट की क्या हो जाती, आपको हानि हो जाती। तो यहाँ पे इसने परसेंटेज में नहीं पूछा, यहाँ पे इसने डायरेक्ट रुपए में पूछ लिया कि कितने रुपए की हानि हुई। तो पच्चीस हमारा सीपी था, पच्चीस में उसने खरीदी और चौबीस उसने बेच दी, तो एक रुपए का क्या हो गया, उसको हानि हो गई। आप समझ गए होंगे ना। आगे बढ़ते हैं, इसका तो यूज भी नहीं किया हमने, डायरेक्ट हमने आंसर ही निकाल दिया, ठीक है ना। आप समझ गए होंगे कैसे मैंने समझाया है। आगे बढ़ते हैं, सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर, सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो उसका लाभ प्रतिशत बताइए। अच्छा, यहां पे एक चीज को समझना आप, भाई मैंने आपको बोला कि आपके पास दस किलो क्या है, सेब है, मैंने आपको दस किलो सेब दिए और मैंने बोला कि आप क्या करना, इन दस किलो सेब को बेचना और उसके बाद मुझे यह बताना कि आपको कितना लाभ हुआ और कितनी हानि हुई। आपसे मैंने ये पूछा, तो ठीक है, मैंने आपको दस किलो क्या दे दिए, सेब दे दिए, और उसमें से क्या किया कि आपने दो किलो सेब है ना, आपके घर में मेहमान आए हुए थे और आपने दो किलो सेब अपने मेहमानों को दे दिया, ठीक है। अब आपके पास कितने बच गए, आठ किलो सेब बच गए। और मैंने आपको क्या बोला था कि भाई दस किलो सेब आप बेचना और मुझे यह बताना कि आपको कितना लाभ और कितनी हानि होती है। दस किलो जो सेब है मैं पांच सौ रुपए के लेके आया हूं, मैंने ये बता दिया आपको कि दस किलो सेब है मैं पांच सौ में लेके आया हूं, और आपको क्या करना है, इन दस किलो सेब को बेचना है और आप मुझे ये बताना कि कितना आपको लाभ हुआ और कितनी आपको हानि हुई। भाई वो पांच सौ में लेके आया था, यहाँ पे हो सकता है उसको अच्छे रेट मिल जाए तो पांच सौ से ज्यादा में बेच दे, या हो सकता है मौसम उसका डाउन हो, सीजन डाउन हो, तो हो सकता है उसे पांच सौ से कम में ही बेचने पड़े, ऐसा भी हो सकता है ना। तो इसलिए उसने बोला कि इसको बेचने पर मुझे ये बताना कितना आपको लॉस होता है और कितनी आपको हानि होती है। अब उसने क्या किया, दो किलो जो सेब थे ना घर में यूज हो गए, बचे कितने, आठ किलो सेब। अब वो बेचने गया और आठ किलो सेब उसने बेच दिए, तो मान लो उसको क्या हुआ, चार सौ रुपए में उसने बेच दिए। अब आप मुझे खुद बताइए, इससे आप लाभ और हानि निकाल सकते हो? आप टेक्निकल में जाओगे ना तो आप कहोगे कि हाँ सर निकाल सकते हैं, लेकिन दो किलो उसने घर में यूज कर लिए तो आप एग्जैक्ट तो सही तरीके से नहीं निकाल पाओगे ना। तो मेरा यहां पे बताने का मतलब ये है, जितनी चीज आपने खरीदी ना उतनी एग्जैक्ट उतनी ही चीज को आप जब बेचोगे ना तब आप एग्जैक्ट में बता पाओगे कि कितना आपको लॉस हुआ और कितना आपकी हानि हुई। जैसे दस किलो उसने पांच सौ में खरीदे थे और वो गया दस किलो उसने बेचे, चार सौ रुपए में उसके बिक गए, तो आप एग्जैक्ट बता दोगे भाई सौ रुपए का क्या हो गया, उसको लॉस हो गया, आप डायरेक्ट बता दोगे। लेकिन यहां पे देखिए पांच सौ रुपए में खरीदे थे, चार सौ रुपए में उसने बेच दिए, तो आप बोल सकते हो कि सौ रुपए का लाभ हुआ या सौ रुपए की हानि हुई? नहीं बोल सकते। क्यों? दो किलो भी तो आपके रह गए, दो किलो जो आपने घर में यूज कर लिए थे इनका भाव भी तो लगाओगे, है ना। हो सकता है ये दो किलो थे, ये आपके और अलग रेट में जाएं, आठ किलो आपने अलग में दिए, दो किलो बोलते हैं ना, सुबह जब हम जाते हैं सब्जी मंडी में तो आपको सब्जियां क्या मिलेंगी, महंगी मिलेंगी, लेकिन जैसे जैसे शाम आती है ना तो वो क्या कर देते हैं, अपने जो रेट है वो वैसे ही डाउन कर देते हैं। तो हो सकता है आठ किलो उसके अच्छे रेट में गए, दो किलो उसे और भी कम रेट में देने पड़े। तो मैं समझाना जो चाह रहा था आप समझ गए ना कि लॉस एंड प्रॉफिट आप एग्जैक्ट तभी बता पाओगे जितनी चीज आपने खरीदी थी उतनी ही चीज को जब आप बेचेंगे। यहां पे मैं आपको ये बता रहा हूं, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये सारी चीजें की हैं। अब आइए क्वेश्चन पे, इसको रब कर देता हूं ताकि आप इजीली समझ सकें। देखिए अब आप, अब मैंने क्या बोला, सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के बराबर क्या होता है, लाभ होता है। अब मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था लाभ कब कब होगा आपको, जब आप क्या करते हो, एसपी माइनस में सीपी। मैंने यहां पे आपको लाभ बोला है कि लाभ कब होगा, जब आपका एसपी ग्रेटर देन सीपी होगा, ये तो आपको पता है। और मैंने बोला कितने रुपए का लाभ हुआ, तो लाभ कैसे निकालोगे आप, एसपी में से सीपी तो घटाते हो ना, तभी तो बताते हो ना कि इतना लाभ हुआ है। तो यहां पे वही तरीका लगाना है कि सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। मैंने लिख दिया भाई सौ पेंसिल बेचने पर, यानी कि सौ एसपी माइनस में सौ सीपी इज इक्वल टू में बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर, यानी कि बीस एसपी। अब आप ये पूछोगे कि सर ये कैसे लिख दिया, भाई यही तो यहां पर जो मैंने राम कहानी समझाई थी वो यही तो समझाई थी ना कि हमने लाभ हुआ है, और लाभ का मतलब क्या होता है, जब आप एसपी में से सीपी घटाएंगे तभी लाभ होगा ना। और मैंने आपको एग्जैक्ट बताया जितनी वस्तु आपने खरीदी है उतनी वस्तु आप बेचेंगे तभी आप लाभ और लॉस बता सकते हो। तो यहां पे लाभ हुआ था, तो लाभ की वजह से मैंने लिखा एसपी माइनस सीपी। हो सकता है अगर यहाँ पे हानि होती ना तो मुझे सीपी माइनस एसपी लिखना पड़ता, तो यहां पे ये स्टेटमेंट आपकी चेंज हो जाती। तो जैसे क्वेश्चन बोलेगा ना हमें वैसे करना है। तो सौ पेंसिल बेचने पर एक दुकानदार को बीस पेंसिलों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है। तो लाभ हुआ था इसलिए मैंने लिख दिया सौ एसपी माइनस में सौ सीपी इज इक्वल टू में बीस एसपी। बीस एसपी मतलब बीस वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हुआ है। तो यहां से आप क्या करोगे, एसपी को एक साइड कर लोगे, सीपी को एक साइड कर लो आप। अब यहां पे सौ एसपी है और यहां पे बीस एसपी है, इस साइड आएगा क्या बचेगा आपके पास, एस से एसपी बच गया, और ये सौ सीपी है उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, प्लस का सौ सीपी। यहां से आप और क्या कर सकते हो, एसपी अपॉन में सीपी कर दीजिए आप, तो इधर क्या होगा, ये सौ अपॉन अस्सी हो जाएगा, सौ अपॉन अस्सी, ठीक है। कट कर दीजिए आप, जीरो से जीरो, दो पंजे दस और दो चौक आठ, आपका चार बटे पांच आ गया, ठीक है। अब हमसे पूछा था कि कितना प्रतिशत लाभ होगा, तो कोई वस्तु आपने पांच में खरीदी, क्योंकि एसपी पांच है ना आपका, और चार में क्या कर दिया आपने, चार में खरीदी थी और पांच में आपने बेच दी, तो क्या हुआ आपको एक रुपए का लाभ हो गया ना, एक रुपए का हुआ ना, चार में आपने खरीद दी और पांच में आपने बेच दी, तो एक रुपए का लाभ हो गया। तो परसेंट पूछा था कि लाभ प्रतिशत बताओ, कैसे निकालते हैं लाभ, आप कैसे निकालते हो लाभ, कितने रुपए का, एक, और बटे में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य क्या है आपका चार है, और मल्टीप्लाई में हंड्रेड, चार एकम चार, चार दूने आठ, चार पंजे बीस, पच्चीस परसेंट का क्या हो गया आपको लाभ हो गया। यही हमसे पूछा था, समझ गए होंगे ना आप, ये सारी जो मैंने चीजें समझाई है याद रखिएगा आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट है आपका कि मोहन ने 20 मेजें बारह हजार रुपए की खरीदी, इन्हें बेचकर चार मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाया। तो प्रत्येक मेज का विक्रय मूल्य बताइए, क्या बताइए, प्रत्येक मेज का विक्रय मूल्य बताइए। चलो भाई ठीक है, अब उसने क्या बोला था, 20 मेजें कितने की, बारह हजार रुपए की खरीदी थी। इस वैल्यू को भी याद रखिएगा इस क्वेश्चन के अंदर। और क्या हुआ, चार मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ हुआ। तो ठीक है, हम तो अपने तरीके से चलेंगे भाई, लाभ हुआ तो मैंने क्या किया, बीस एसपी माइनस में बीस सीपी इक्वल टू में कितना लाभ हुआ था, चार मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर, यानी कि चार एसपी। ऐसे लिखूंगा मैं। अब मैंने क्या किया, बीस एसपी इधर था, ये चार एसपी इधर प्लस का इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, तो मैं क्या लिख सकता हूं, बीस की बजाय सोलह एसपी लिख सकता हूं। सोलह एसपी इक्वल टू ये इधर माइनस का है प्लस का हो जाएगा उस साइड जाके बीस सीपी लिख दिया। अब यहां से मैं क्या निकाल लूंगा, एसपी अपॉन में सीपी निकाल लूंगा। तो एसपी अपॉन सीपी क्या आया, बीस अपॉन में या क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। कट कर दीजिए, चार पांच बीस और चार चौक सोलह, यानी कि एसपी अगर आपका चार है तो पांच है तो सीपी क्या होगा आपका चार होगा। एसपी आपका पांच है और सीपी आपका चार होगा। अब आपको यहां पे एक चीज और भी याद रखनी है, ये जो हम निकालते हैं ना हमेशा हमारा रेशियो के अंदर आता है। पांच बटे चार क्या है, रेशियो, और रेशियो हमेशा एक की वैल्यू मानी जाती है, यानी कि उससे छोटी वैल्यू आप और कुछ कर ही नहीं सकते हो। रेशियो हमेशा क्या होता है, एक के अकॉर्डिंग होता है। लेकिन यहां पे हमसे क्या बोला गया है कि बीस मेजें बेचने पर क्या हुआ था, उसे बारह हजार रुपए की उसने खरीदी थी तथा इन्हें बेचकर चार मेजों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाया। तो प्रत्येक मेज का क्या बताना है आपको, विक्रय मूल्य बताना है। तो अब आगे आप पता है कैसे करोगे, देखिए आप आगे आगे आपको पता है क्या करना है। देखिए आगे आपको करना पड़ेगा, यहां पे बोला बीस मेजों की बारह हजार है, बीस मेज की वैल्यू दे रखी है बारह हजार, तो यहां से आपको एक मेज की वैल्यू निकालनी है। तो क्या करोगे आप, बारह हजार अपॉन में बीस, एक से एक जीरो कट गई और दो छह की बारह कितनी आ गई आपकी छह सौ वैल्यू आ गई। कितनी, एक मेज की वैल्यू आई है और ये खरीदी यानी कि सीपी, सीपी की वैल्यू आपकी छह सौ आई है। और हमसे पूछा क्या है कि प्रत्येक मेज का विक्रय मूल्य बताइए, एक मेज की वैल्यू छह सौ आई है और यहां पे मैंने क्या बताया कि जो रेशियो होता है ना आपका एक के अकॉर्डिंग होता है, यानी कि चार की वैल्यू आपकी आई है छह सौ, चार की वैल्यू आई है आपकी छह सौ, एक की वैल्यू क्या होगी छह सौ बटे में चार, और निकालने कितने की हमें यहाँ पे पांच एसपी है, यानी कि पांच की वैल्यू प्रत्येक की पूछी थी ना, तो पांच से क्या कर दोगे आप, मल्टीप्लाई कर दो, छह सौ बटे में चार और पांच की क्या होगी छह सौ बटे चार गुणा में पांच कर दीजिए, चार एकम चार दो, चार पांच बीस जीरो, डेढ़ सौ को पांच से मल्टीप्लाई करिए, पांच जीरो जीरो, पांच पांच पच्चीस दो, पांच एकम पांच दो सात, साढ़े सात सौ रुपये आ गई आपकी एक मेज की वैल्यू, क्योंकि प्रत्येक की ही हमसे पूछी थी। यहाँ पे अगर वो बीस की पूछता ना तो हम सात सौ पचास को बीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, सीधा और सिंपल सा आ जाएगा आपका। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया आपका सात सौ पचास, आंसर नंबर बी। ठीक है, समझ गए, आगे बढ़ते हैं।
किसी वस्तु को पिचहत्तर रुपए में बेचने से एक व्यक्ति को उतने प्रतिशत लाभ होता है जितना उस वस्तु का क्रय मूल्य है, तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा? देखिए जब भी ऐसे क्वेश्चंस आए ना, हमेशा आप ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलिए, ज्यादा जल्दी कर पाएंगे आप, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा भी अच्छे से सोचते हैं ना तो बहुत जल्दी कर पाएंगे आप। अब मैंने क्या किया, इन ऑप्शंस के अंदर मैंने 50 को उठाया, मैंने मान लिया जो क्रय मूल्य है ना वो आपका 50 है, सीपी मैंने 50 मान लिया। अब उसने क्या बोला था कि एक व्यक्ति को उतने प्रतिशत लाभ होता है जितना वस्तु का क्रय मूल्य है। अब कितने प्रतिशत क्रय मूल्य हमने क्या माना है, 50 माना है, तो लाभ कितने प्रतिशत होगा, 50%, क्योंकि यही तो बोल रहे हैं ना कि उस व्यक्ति को उतने प्रतिशत ही लाभ होता है जितना उस वस्तु का क्रय मूल्य है। तो क्रय मूल्य हमने 50 माना, तो प्रतिशत में लाभ भी क्या मानेंगे, 50% मानेंगे, यानी कि 50% का उसको लाभ होता है। तो 50 का 50% क्या होगा, अगर आप निकालते हैं जीरो से जीरो यानी कि पच्चीस रुपए, यानी कि 25 का क्या हुआ, उसका लाभ हुआ। तो 50 में उसने खरीदी, 25 का उसको लाभ हुआ, तो प्लस 25 ऐड कर देंगे, तो कितने में बेचेगा, पिचहत्तर रुपए में बेच देगा। आ गया ना आपका, यही तो बोला था किसी वस्तु को 75 में बेचने पर यानी कि सेटिस्फाई हो गया, तो आंसर क्या आ गया आपका, 50 ही आ गया। तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलोगे ना तुरंत कर पाओगे, बाकी एक एक नियम लगाओगे, एक्स वाला तरीका लगाओगे तो इसमें कहीं ना कहीं आप कंफ्यूज हो जाएंगे, यही नहीं समझ में आएगा कि इक्वेशन बनेगी क्या, अगर मैं आपको एक्चुअल में बताऊं तो, ठीक है ना। तो लेकिन आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग जाएंगे तो आप तुरंत कर पाएंगे इसको, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे आंसर क्या आएगा आपका, 50 आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक मेज को 400 रुपए की अपेक्षा 350 रुपए में बेचने से हानि की प्रतिशतता 5% की वृद्धि होती है, तो उस मेज का क्रय मूल्य बताइए। ठीक है, क्या बताना है, क्रय मूल्य बताना है। और यहां पे क्या कह रहा है, 400 के बजाय आपने 350 रुपए में बेची, तो हानि कितनी हुई, 5% की वृद्धि हो गई, 5% की वृद्धि हो गई। तो अगर आप अच्छे से देखते हैं तो ये जो 5% की वृद्धि किस वजह से हुई है, इन दोनों के बीच के गैप की वजह से ही हुई है ना, कि पहले वो 400 में बेच रहा था, लेकिन 400 के बजाय उसने कितने में बेची, 350 में बेची, यानी कि 50 रुपए उसमें कम ने बेच दी। तो जब उसने 50 रुपए कम में बेची तभी तो उसको 5% की वृद्धि हुई, यानी कि 5% जो है ना, 5% की जो वृद्धि है किसकी वजह से है, इस 50 रुपए की वजह से आई है। यानी कि 5 की वैल्यू कितनी हो गई, 50 हो गई। एक की वैल्यू क्या हो जाएगी, 50/5 हो जाएगी। और हमें निकालना क्या है, क्या निकालना है हमें, 100% की वैल्यू। क्यों? क्योंकि हमसे क्रय मूल्य पूछा है, और क्रय मूल्य हमेशा क्या मान के चलते हैं, हम 100 मान के चलते हैं, 100% मान के चलते हैं। तो हमें 100 की वैल्यू निकालनी थी, निकाल दीजिए 50/5 और इंटू में 100 कर दीजिए आप, क्या जाएगा आपके 1000 रुपए आ गए। यही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए कहां पे है ऑप्शन में, अगर आप देखते हैं ये मिल गया आपको 1000 रुपए, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको आप प्रैक्टिस करके देखिए।